Welcome friends, तो हम लोग पढ़ रहे थे भारत का भूगोल, उसमें भारत एक दृष्टि में तो हम लोग पार्ट वन में पढ़ चुके थे, अब part 2 हम लोग देखेंगे उससे आगे। पॉइंट है नेक्स्ट, पश्चिमी तटीय मैदान प्रायद्वीप के पश्चिम भाग में कच्छ की खाड़ी से लेकर कुमारी अंतरीप तक 1400 किलोमीटर लंबाई में फैले हुए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कन्नड़ तट गोवा से मैंगलोर यानी कि कर्नाटक तक विस्तृत है। नेक्स्ट पॉइंट है मालाबार तट मंगलोर से कन्याकुमारी तक विस्तृत है। यहाँ अनेक लेगून एवं पश्चजल मिलते हैं जिन्हें कयाल कहते हैं, जैसे अष्टमुदी एवं वेम्बनाड झील। नेक्स्ट है चिल्का झील लेगून झील के उदाहरण है, ये उड़ीसा में पड़ता है। नेक्स्ट देखिए पूर्वी तटीय मैदान का विस्तार उड़ीसा, आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु के तट के सहारे हैं। उत्तरी सरकार तट एवं कोरोमंडल तट इसके प्रमुख भाग है। नेक्स्ट पॉइंट है तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश के समुद्री तट कोरोमंडल तट के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है नंदा देवी शिखर उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है कल्लू घाटी धौलाधर तथा पीर पंजाल श्रेणियों के मध्य स्थित है। नेक्स्ट है पालघाट दर्रा नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के मध्य स्थित है। नेक्स्ट है पॉइंट जेलेपला, जेलेपला नाथुला दर्रा सिक्किम में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है लिपुलेख माना एवं नीति दर्रा उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट है पॉइंट भारत का सबसे बड़ा हिमनद सियाचिन यानी कि लद्दाख है। नेक्स्ट पॉइंट है मेघालय का पठार प्रायद्वीपीय भारत का भाग है। नेक्स्ट पॉइंट है मालवा का पठार अरावली एवं विंध्य श्रेणियों के मध्य स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है भारत का औसत समुद्र तल चेन्नई तक तट से मापा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है भारत के तटीय राज्यों की संख्या 9 है, वो नाम देखते चलिए। गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा एवं पश्चिम बंगाल प्रमुख तटीय राज्य है। नेक्स्ट पॉइंट है सैंडल पीक अंडमान एवं निकोबार एंड निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट पॉइंट है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में 572 द्वीप पाए जाते हैं, है ना। अंडमान और निकोबार जो द्वीप समूह है उसमें 572 द्वीप हैं, टापू टाइप का। नेक्स्ट देख सकते हैं पॉइंट है बेरन द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है श्रीहरिकोटा द्वीप पुलिकट झील के समीप स्थित है।
नेक्स्ट पॉइंट है, लक्षद्वीप अरब सागर में स्थित है, यह प्रवाल निर्मित द्वीप समूह है। नेक्स्ट पॉइंट है, पंबन द्वीप यानी कि रामेश्वरम में है, भारत एवं श्रीलंका के मध्य स्थित है। नेक्स्ट है, द्वीपों पर बसा हुआ भारत का सबसे बड़ा नगर मुंबई है, है ना। मुंबई जो शहर है वो द्वीपों में ही बसा हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है तथा यहाँ सर्वाधिक वर्षा दक्षिण पश्चिमी मानसून द्वारा होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत के उत्तरी पश्चिमी मैदानों में शीत ऋतु में पश्चिमी विक्षोभों के प्रभाव से वर्षा होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत के पंजाब एवं तमिलनाडु में शरद ऋतु में वर्षा होती है। नेक्स्ट है, भारत में औसत वार्षिक वर्षा लगभग 125 सेंटीमीटर है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में सर्वाधिक वर्षा पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट तथा मेघालय में होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में सर्वाधिक वर्षा मासिनराम यानी कि मेघालय में स्थित है में होती है। मासिनराम को विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाले स्थान के रूप में भी जाना जाता है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भी है, है ना। सबसे अधिक संसार में, विश्व में यानी कि पूरा ऑल ओवर कंट्री में सबसे ज़्यादा वर्षा होता है तो मासिनराम में होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में मानसून का आगमन सबसे पहले केरल में होता है। मानसून का आगमन देखा जाए तो सबसे पहले केरल में होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर पूर्वी मानसून से सर्वाधिक वर्षा तमिलनाडु में होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, आम्र वर्षा, यहाँ अम्ल होना चाहिए, वर्षा के केरल एवं तटीय कर्नाटक में होती है आम्र वर्षा। नेक्स्ट है पॉइंट, भारत में मानसून के प्रस्फोट के लिए पूर्वी जेट प्रवाह को उत्तरदायी माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में सर्वाधिक दैनिक तापांतर राजस्थान में मरुस्थलीय क्षेत्र में पाया जाता है, है ना, बहुत वहाँ गर्मी पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में सर्वाधिक जलोढ़ या फिर कछारी मृदा पाई जाती है। जलोढ़ मृदा को ही कछारी मृदा भी कहा जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, मालवा पठार में काली मृदा की अधिकता पाई जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, काली मृदा कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है, इसलिए इसे काली कपासी मृदा के नाम से भी जाना जाता है, है ना। काली कपासी मृदा भी कहा जाता है, तो आपको याद रखना है, काली मृदा को ही कहा जाता है, है ना। नेक्स्ट है पॉइंट, काली मृदा को रेगुर मृदा के नाम से भी जाना जाता है, ये भी याद रख लेना है। रेगुर मृदा का सर्वाधिक विस्तार महाराष्ट्र में पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, लेटराइट मृदा भारत में मुख्यतः मालाबार तटीय प्रदेश में पाई जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, लेटराइट मृदा में लोहे की मात्रा अधिक होने के कारण यह उसके बाद देखिए अनुर्वर होती जा रही है। नेक्स्ट पॉइंट है, लेटराइट मृदा केरल, कर्नाटक एवं महाराष्ट्र में सर्वाधिक पाई जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, बलुई दोमट मृदा में सबसे कम जलधारण क्षमता होती है। बलुई मृदा, दोमट मृदा जो होता है उसमें जलधारण क्षमता क्या सबसे कम होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, गंगा के मैदान की पुरानी जलोढ़ मृदा बांगर कहलाती है, है ना। बंगाल का मैदान में जो पुरानी जलोढ़ मृदा होता है उसको हम लोग बांगर कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, नवीन जलोढ़ मृदा को खादर भी कहा जाता है। नवीन जो जलोढ़ मृदा होता है उसको खादर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, मृदा अपरदन को वनरोपण द्वारा रोका जा सकता है, है ना। मृदा जो अपरदन हो रहा है एक जगह से दूसरा जगह, है ना, तो उस अपरद अपरदन को रोकने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधा लगाना चाहिए, है ना, पेड़ पौधा, तभी जाके मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत के सर्वाधिक क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन क्षेत्रों में औसत वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है, है ना। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में बहुत लंबे लंबे वृक्ष भी पाए जाते हैं और वहाँ 200 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, दार्जिलिंग में सिनकोना वृक्ष पाया जाता है। दार्जिलिंग में सिनकोना का वृक्ष पाया जाता है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में। नेक्स्ट पॉइंट है, कत्था बनाने हेतु खैर की लकड़ी का प्रयोग होता है। कत्था जो बनाया जाता है, आप मेला वगैरह में देखते होंगे, आपका हाथ उथ में लगाया जाता है ना, कलर देता है ना कत्था उत्था लगा के डिजाइन वगैरह, मेहंदी डिजाइन और भी डिजाइन का, तो कत्था जो बनता है वो खैर की लकड़ी से बनता है, है ना, उसी का प्रयोग से बनाया जाता है और भी कुछ कुछ केमिकल वगैरह मिलाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत में वन संरक्षण अधिनियम 1980 में पारित किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है, उष्णकटिबंधीय व आर्द्र पर्णपाती वनों का प्रमुख मुख्य वृक्ष सागौन एवं साल है। पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी के देवदार वृक्षों की प्रधानता। राजस्थान में लंबी जड़ों और नुकीले कांटों वाले वन पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, भोजपत्र वृक्ष हिमालय में पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, पलाश के वृक्ष को जंगल की आग भी कहा जाता है, है ना। पलाश का जो वृक्ष होता है उसको जंगल की आग भी कहा जाता है। और नेक्स्ट देखिए, समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाने वाला वृक्ष देवदार है, है ना। समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाने वाला वृक्ष क्या है? देवदार है। नेक्स्ट पॉइंट है, चिपको आंदोलन के प्रणेता सुंदरलाल बहुगुणा थे। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत का सबसे बड़ा वनस्पति उद्यान कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम एवं एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है।
नेक्स्ट है पॉइंट, महात्मा गांधी मरीन राष्ट्रीय उद्यान अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, जीवाश्म नेशनल पार्क मंडला मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित है। रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। और लास्ट पॉइंट देख लीजिए, नोकरेक जैवमंडलीय क्षेत्र मेघालय में स्थित है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पार्ट थ्री आगे पढ़ेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।